को शून्य दो तीन साथ एक और अगेती पुश्पन रहित प्रजाती है, इसकी उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में खेती के लिए सिफारिश की गई है ये मानक प्रजाती को जे 64 से रस में 4.92 प्रतिशत अधिक शरकश तथा 8.73 प्रतिशत अधिक CCS उत्पादन और 5.53 प्रतिशत अधिक गन्ना उत्पादन देती है इसमें रेशो की मात्रा 12.89 प्रतिशत पाई गई है, 9.34 टन प्रतिए हेक्टेर CCS उत्पादन की है और 71.33 टन प्रतिए हेक्टेर गन्ना उत्पादन के आंक्डे दर्ज किये गए है और दस्वे महिने में 18.78 प्रतिशत रस में शकर्ष की है इसका गुड हलके पीले रंका होता है जो A1 गुणवतावाला है ये भी कम तापमान, सुखा और जर्ल प्लावन के प्रति सहनशील है ये लाल सडन रो के लिए मध्यम प्रतिरोधी है चुन्य एक एकाण जिसे करन दो के नाम से भी जाना जाता है एकाणिया अगेती न गिनने वाली पुश्पन रहित प्रजाती है इसकी पंजाब, हरियाना, उत्राखंट, राजस्तान तथा उत्तर प्रदेश के पश्चिमी और मध्यक शेत्रों में खेती के लिए सिफारिश की गई है इसे कोजे 64 के विकल्प के रूप में दिखा जाता है क्योंकि ये उससे गन्ना उत्पादन वर रस में शकर्ष की द्रिष्टी से बहतर है कोशुन्य 118 ने कोजे 64 से 15.7 प्रतिशत बहतर गन्ना उत्पादन तथा 3.7 प्रतिशत अधिक रस में शकर्ष दिखाई ये प्रजाती 300 दिनों पर 78.2 तन प्रति हिक्टेर गन्ना उत्पादन, 9.8 तन प्रति हिक्टेर CCS तथा रस में 18.45 प्रतिशत शकर्ष दर्शाती है ये सूखे वजल प्लावन के हालातों में भी बहतर प्रदर्शन करती है पंजाब, हरियाना, उत्तराखंड तथा उत्तरप्रदेश की 50 चीनी मिलों में किये गए मुल्यांकनों ने इस प्रजाती के बहतर प्रदर्शन को सशक्त कर दिया है इसमें रेशों की मातरा 12.78 प्रतिशत पाई गई है ये लाल सडन रोग तथा विल्ट प्रतिरोधी है इसका गुड हलके पीले रंग का A1 गुणवत्ता वाला है